P.K. English classes में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग केस यानी कारक के बारे में अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं केस कारक। केस नाउन का वाक्य के अन्य किसी शब्द के साथ संबंध दर्शाता है। मतलब नाउन, ऐसा वाक्य जिसमें नाउन हो और किसी अन्य शब्द के साथ जो संबंध दर्शाए वही कारक कहलाता है। Case shows the relation with any word of noun. Types of case देखते हैं। There are three types of case. तीन प्रकार के केस होते हैं। नॉमिनेटिव केस, जिसको हिंदी में कहते हैं कर्ता कारक। When a noun is used as a subject of the verb, then it is said to be in the nominative case. मतलब जब नाउन को वाक्य की वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है वह कर्ता कारक कहलाता है। एग्जाम्पल देखेंगे। Kavita writes a letter, the cat jumped down. यहाँ पर कविता और कैट, कविता का वर्ब राइट्स और द कैट का वर्ब जम्प्ड है। तो राइट्स का जो नाउन है वह कविता है और जम्प्ड का जो नाउन है वह कैट है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं यह नॉमिनेटिव केस कहलाता है, कर्ता कारक कहलाता है। क्यों? क्योंकि इन ये जो वर्ब है, ये जो जम्प्ड है, इनका रिलेशन जो है कविता और दी कैट के रूप में है और इन्हीं की व्याख्या कर रहा है, इसलिए यह नॉमिनेटिव केस कहलाता है। दूसरा देखते हैं ऑब्जेक्टिव केस, कर्म कारण कारक। When a noun is used as an object of the verb, then it is called objective case. जब वाक्य को, सॉरी, जब नाउन को वाक्य की वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है तब वह ऑब्जेक्टिव केस कहलाता है। अब यहाँ पर आप समझिए, ऐसा ऑब्जेक्ट जो वर्ब से रिलेशन बताए या वर्ब ऐसे ऑब्जेक्ट की व्याख्या करे या किसी ऑब्जेक्ट की व्याख्या करे, वही ऑब्जेक्टिव केस कहलाता है। एग्जाम्पल देखें, He eats food, they drank milk. यहाँ पर ऑब्जेक्ट आपका फूड और मिल्क है और फूड का वर्ब जो है ईट्स है, मिल्क का वर्ब जो है ड्रैंक है और ये दोनों के बीच में रिलेशन बन रहा है, इसलिए यह ऑब्जेक्टिव केस कहलाता है। पोसेसिव केस, अधिकार या संबंध कारक। When a noun is used to show relation or possession, then it is called possessive case. जब नाउन का प्रयोग अधिकार या संबंध प्रकट करने के लिए होता है तो उसे पोसेसिव केस कहते हैं। जहां पर संबंध बताए वही पोसेसिव केस कहलाता है। एग्जाम्पल देखिए, It is Sarita's dog, Mayank's shirt is dirty. यहाँ पर देखिए सरिता और डॉग के के संबंध को दर्शाने के लिए एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग हुआ है। यही इसका पोसेशन है और यही इसका पोसेसिव केस कहलाएगा। मयंक और शर्ट में ये जो यह एपोस्ट्रोफी एस लगा है, यही दोनों के बीच में संबंध बता रहा है, यही पोसेसिव केस कहला कहलाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिए और जो नए हैं सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।